हर हर महादेव दोस्तों, आशा है आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज जो हम टॉपिक करेंगे उसका नाम है mountainrangesinhimachal Pradesh। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि हिमाचल में कितनी माउंटेन रेंजेस हैं। तो हिमाचल में मेनली चार माउंटेन रेंजेस हैं, जिनमें आती हैं द लोअर हिल्स और shivalik हिल, द लेसर और इनर हिमालय, ग्रेटर हिमालय और एल्पाइन जोन और ट्रांस हिमालय। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि सबसे पहले जो है ट्रांस हिमालय की फॉर्मेशन हुई थी, मतलब ये सबसे पुराने वाले हैं माउंटेन्स, और उसके हजार सालों बाद ग्रेट हिमालय और एल्पाइन जोन की, उसके हजार सालों बाद ये लेसर हिमालय और उसके हजार सालों बाद लोअर हिमालय और शिवालिक माउंटेन्स की स्थापना हुई। और शिवालिक माउंटेन्स जो है ये सबसे यंग माउंटेन्स हैं, इसीलिए कहते हैं कि कभी क्वेश्चन आए कि सबसे ज्यादा यंग माउंटेन्स कौन सी हैं, तो वो है शिवालिक रेंज। तो दोस्तों, अब हम ये चारों माउंटेन्स करेंगे और इनके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताऊंगा जो एग्जाम में आ सकती हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो जो माउंटेन्स हैं हिमाचल में उसकी हाइट कितनी है, मतलब साढ़े तीन सौ से लेकर सात हजार मीटर तक की हाइट में हमें माउंटेन्स मिलती हैं। तो पहला है द लोअर और शिवालिक लोअर, इसे हम और क्या कहते हैं, इसे कहते हैं आउटर हिमालय और सब हिमालयन जोन। तो इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट है साढ़े तीन सौ मीटर से पंद्रह सौ मीटर तक। और इसका एरिया कितना है, इसका एरिया टोटल एरिया का थर्टी परसेंट है। कल्टीवेबल लैंड, कितना कल्टीवेबल लैंड है इसका, तो ये होगा फिफ्टी फाइव परसेंट, यानी कि इसके कितने एरिया में जो है खेती बाड़ी हो जाती है, तो वो है फिफ्टी फाइव परसेंट। एनुअल रेनफॉल कितना होता है शिवालिक में, तो शिवालिक रेंजेस में पंद्रह सौ मीटर से लेकर अठारह सौ एम एम तक सालाना वर्षा होती है। और आपको ध्यान रखना है कि शिवालिक जो दून, चोज और सिट्रस फ्रूट होते हैं ये शिवालिक रीजन में ही पाए जाते हैं, जैसे क्यारता दून ये।
क्यारदादून, जसवादून, ये सब इस शिवालिक में ही है। और जो शिवालिक की सबसे ऊँची पीक कौन सी है तो वो है चूड़धार। चूड़धार पीक जो है ये सबसे हाईएस्ट पीक है शिवालिक की। और आपको अगर कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि आपको ऐसा डिस्ट्रिक्ट बताना है जो शिव, शिवालिक रेंज में आता है, तो वो डिस्ट्रिक्ट है ऊना। ये मैंने थोड़ा मैप बनाने की कोशिश की थी पर अच्छा नहीं बना, इसलिए ये वाला ही दिखाता हूँ आपको। तो देखिए कहाँ कहाँ आती है शिवालिक। ये ऊना डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज्यादा आती है। ये निचले डिस्ट्रिक्ट जितने भी हो गए ना, कांगड़ा, ऊना, हमीरपुर, ये नीचे वाले जो डिस्ट्रिक्ट हैं, बिलासपुर, सोलन, यहाँ तक और करता है टच ये शिवालिक। ठीक है, अब नेक्स्ट करते हैं द लेसर और इनर हिमालयाज और मिड हिमालयाज। तो लेसर और इनर हिमालयाज और मिड हिमालयाज की हाइट कितनी है? इसकी हाइट है 1500 मीटर से लेकर 4500 मीटर। और ये कितना एरिया कवर करता है? ये करता है 10% एरिया। और कल्टीवेबल लैंड कितना है? तो है इसका 30%। और एनुअल रेनफॉल कितनी होती है यहाँ पे लेसर हिमालयाज में? 1500 से लेकर 3000 मीटर तक। धौलाधार जो है उसकी हाईएस्ट पीक है हनुमान टिब्बा कांगड़ा में, ठीक है। और जो पीर पंजाल रेंजेस हैं ये भी धौलाधार रेंजेस में आती हैं। और इसमें ये पीर पंजाल जो है मेनली कहाँ आती है? ये आती है कुल्लू और लाहौल स्पीति। और आपको पता है रोहतांग रोहतांग पास है, ये कुल्लू और लाहौल स्पीति को डिवाइड करता है। और हनुमान टिब्बा जो है ये कांगड़ा की सबसे हाईएस्ट पीक है। और इसकी हाइट कितनी है? इसकी हाइट है 5639 मीटर। और नागरू, नागरू की हाइट कितनी है? 4020 मीटर। तो ये आपको पता लग गया कि धौलाधार रेंज में मंडी की सबसे हाईएस्ट पीक लगी बता आपको। अब नेक्स्ट हम करते हैं ग्रेट हिमालयाज और एल्पाइन जोन। तो इसका एल्टीट्यूड कितना है? इसका एल्टीट्यूड है 4500 मीटर से लेके 7000 मीटर तक। और ये कितना एरिया कवर करता है? ये करता है 25% एरिया कवर। और कल्टीवेबल लैंड कितना है? तो इसमें जो है 10% लैंड जो है वो कल्टीवेबल है। और एनुअल एवरेज रेनफॉल कितनी है होती है यहाँ पे? तो यहाँ होती है 1000 से लेकर 1500 मीटर। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पास हैं जैसे कि साच पास, चीनी पास, कुप्ती, छोबिया, रोहतांग, कुंजुमला, बारलाचा, ये सब इसमें इंपॉर्टेंट पास हैं।
और दोस्तों, आपको याद रखना है कि ग्रेट हिमालय जो है ये बहुत ही ऊँचे हैं, पैंतालीस सौ से लेकर सात हजार मीटर तक है इनकी ऊंचाई। अब नेक्स्ट हम करेंगे ट्रांस हिमालयाज। तो ट्रांस हिमालय जो है ये कितना एरिया करते हैं? पैंतीस परसेंट। ये जो है सबसे ज्यादा एरिया कवर करते हैं। जैसे हमने बाकी पढ़ा था कि ग्रेट हिमालय पच्चीस परसेंट करता है, बाकी लेसर हिमालय दस परसेंट, लोअर हिमालय तीस परसेंट, सबसे ज्यादा करता है ट्रांस हिमालय। और कल्टीवेबल लैंड कितना है? तो इसमें सबसे कम कल्टीवेबल लैंड है और ये कितना है? ये है पाँच परसेंट। और यहाँ पे सबसे कम एनुअल रेनफॉल होता है क्योंकि काफी हाइट में है ये, इसलिए यहाँ पे बहुत कम रेनफॉल होता है। और ये कितना होता है? ये होता है पाँच सौ एम एम। और जैसे कि आपको पता है जांस्कर रेंज सबसे ऊँची पर्वत श्रृंखला है, ये कहाँ पे है? ये भी ट्रांस हिमालय में है। और जैसे कि आपको पता है जांस्कर रेंज की सबसे ऊँची चोटी जो है वो उसका नाम है शीला, और इसकी हाइट कितनी है? सात हजार छब्बीस मीटर। तो दोस्तों, अब हम हमने ये कर लिया था Mountainranges। अब हम ये करेंगे कि कौन हिमाचल के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जो इन रेंजेस में आते हैं। जैसे कि शिवालिक में कौन कौन से आते हैं? सिरमौर, सोलन, बिलासपुर, मंडी, हमीरपुर, कांगड़ा और चंबा। तो ये सात डिस्ट्रिक्ट जो है ये आते हैं शिवालिक में। अब हम नेक्स्ट करते हैं लेसर और इनर हिमालय। इसमें जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं वो होंगे चंबा, कांगड़ा, मंडी, कुल्लू, शिमला और सिरमौर। और इसी तरह ग्रेट हिमालयाज और अल्पाइन जोन, तो इसमें सिर्फ तीन डिस्ट्रिक्ट याद रखने हैं आपने, जो चंबा, लाहौल स्पीति और किन्नौर। और नेक्स्ट है ट्रांस हिमालय। तो ये जो है ये आपको याद रखना, जो ट्रांस हिमालयाज है ये मेनली लाहौल स्पीति और किन्नौर में ही है। और ये क्या करते हैं, जो ट्रांस हिमालय है ये लाहौल स्पीति और किन्नौर को किससे अलग करते हैं? तो ये अलग करते हैं लाहौल स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से। आशा है आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।